तो हेलो दोस्तों कैसे आप सब लोग, I hope सब बढ़ी आई होंगे तो दोस्तों जैसे कि आप लोगों को पता है, Instagram के अंदर न्यू अपडेट आ चुका है और Instagram में कुछ ऐसे फीचर एड़ किये गए हैं, जिसको अगर आप यूज करना सीख लेते हैं तो आप Instagram को एक अलगी लेवल में यूज कर पाएंगे जिहां दोस्तों आपने बिल्कुल सही सुना, Instagram में न्यू अपडेट आ चुका है और उसके अंदर कुछ ऐसे ultimate features एड़ किये गए हैं, जिसके बारे में आपको confirm पता उनाई जाए 99% यूजर को दोस्तों नहीं पता कि Instagram के अंदर अपडेट आ चुका है और कुछ ऐसे features भी add कर दिये हैं तो कौन-कौन सी setting दोस्तों Instagram में add की गई हैं, उनको जानने के लिए आपको इस वीडियो के बिल्कुल end तक बने रहना है, वीडियो को बिल्कुल भी सकित नहीं करना है अगर आपने चैनल पर पहली बार वीजिट किया है तो इस वीडियो को लाइक करना है, चैनल पर नए है, चैनल को सस्क्राइब करना है और साथी बैल आइकन दबाना है ताकि आने वाली हर एक वीडियो का notification आप तक पहुंच सके और आप उस वीडियो को देखकर उस ट्रिक का यूज आप अपने समार्टपोन में कर सके तो बिना टाइम वेस्ट किये कर लेते हैं वीडियो को start तो मैं आ गया हूँ दोस्तो अपनी mobile screen के उपर तो सबसे पहले आपको अपने phone के अंदर Instagram open कर लेना है Instagram open करने के बाद आपके सामने कुछ इस परकार का interface होगा तो आपको यहां से profile logo के उपर click करना है और यहां से 3 line के उपर click कर देना है अब आपके सामने इस परकार का page create हो जाएगा तो आपको यहां से निचे सक्रोल करना है और यहां से आपको option मिलेगा your activity simple आपको इसके उपर tap कर देना है अब आपके सामने एक new page create होगा तो आपको यहां से दोस्तो बहुत सारे option देखने को मिलते हैं तो आप यहां से क्या check कर सकते हैं कि आपने कौन-कौन से post के उपर like दिया है किस post के उपर आपने comment किया है और किस post में आप tag किये गए है यह सब information दोस्तो आप यहां से पता लगा सकते हैं और जो second trick है इसके लिए आपको यहां से back करना है और यहां से निचे सक्रोल करना है इसके बाद आपको यहां से तीन option देखने को मिलेंगे जो first वाला option रहेगा दोस्तों वो रहेगा WhatsApp का और जो second option रहेगा वो रहेगा Facebook का और आप अपने Instagram account को Facebook से भी connect कर सकते हैं तो आप अगर WhatsApp से connect करना चाते हैं अपनी Instagram को तो simple आपको यहां से WhatsApp के उपर click कर देना है और अगर Facebook को आप Instagram से joint करना चाते हैं तो simple आपको Facebook के उपर click कर देना है मैंने already दोस्तों Facebook पहले इंस्टा से joint किया है तो यहां पे आप देख सकते हैं जब Facebook के उपर click करते हैं तो Facebook open हो जाती है अगर दोस्तों आप यहां से Facebook को connect कर देते हैं तो इससे क्या benefit होगा जो भी post Facebook पर देखने को मिलेगी अगर आप Instagram पर कोई status लगा देते हैं तो वो status दोस्तों Facebook पर भी automatically लग जाएगा तो दोस्तों यह थी आज के हमारी वीडियो वीडियो कैसी लगी अगर वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें चैनल को सब्सक्राइब करें और comment section में आते हुए प्यारा सा comment करें तो मिलते हैं दोस्तों नेक्स्ट वीडियो में तब तक के लिए जै हिन्ट जै भार्त